हे दोस्तों, हम किते भी अमीर हो जाए, फेमस या पावफुल हो जाए, जब तर हम चीजों को लेकर बहुत ज़ादा फिकर करेंगे, तब तक जिन्दगी हमें उत्ती अच्छी नहीं लगीगी जैसी लगनी चाहिए, क्योंकि ज़ादा वरी करना, स्ट्रेस, डिप्रेशन, ए पाएंगे, नपोलियन और हेलन केलर इस बात को प्रूफ करने की परफेट एक्जेम्पल है, नपोलियन के पास हर वो चीज थी जिसकी एक नॉर्मल इंसान सपने देखता है, फेम, पावर, पैसा, सब था, फिर भी सेंट हेलेना नाम के आईलेंड पे नेपोलियन ने एक्स प्रूशी से जी सकती है, अपनी इतनी सारी प्रॉब्लम्स के साथ, तो हम क्यों नहीं, जादा वरी करना हम पर बहुत इंपक्ट करता है, एलेक्सिस कैरल जो के एक नोबल प्राइस विनर है, उन्होंने कहा, पीपल वो डूनाट नो हाओ टू फाइट वरी, डाय अरली, ड स्टेडी में 15,000 पेशेंट्स को एक्जामेन किया गया, जिने स्टमक डिसॉडर्स थे, उन्हें एक्जामेन करने के बाद पता चला, पाँच में से चार पेशेंट्स के बीमारी का कोई भी फिजिकल रीजन नहीं था, बलकि उनके फियर, वरी, हेट, सेलफिशनेस, ये सार और कोई रीजन नहीं, बस हमारे ज़ादा वरी करने से होता है, अब ये सारी चीज़ें आपके लिए मोदन इनफ होनी चाहिए, ये बात समझने के लिए, कि वरी करना हमारे लिए कितना हमफुल हो सकता है, विलिसेच कैरियर एक इंजीनियर थे, उन्हें एक बार एक फैक्टरी में गैस क्लीन करने वाले डिवाइसे को इंस्टॉल करने का प्रोजेक्ट मिला, जिसके लिए कंपनी के मिलियोंस ओडॉलर्स लग गए थे, पर ये प्रोजेक्ट खतम करने के बाद कैरियर को पता चल वो इतना फिकर करने लगे थे कि उन्हें नीन दाना बंद हो गई थी, बट फिर उनकी कॉमन सेंस ने उन्हें याद दिलाया कि उनका फिकर करना सिच्वेशन को ठीक नहीं करेगा, सो उन्होंने एक टेक्निक निकाली अपनी इस वरी की प्रोब्लम से डील करने के लिए, औ इस प्रोब्लम के वज़े से आपके साथ क्या हो सकता है, कैरियर ने जब यह सोचा तो उन्हें पता चला कि उनके इस फेलियर के लिए उन्हें जेल या फासी तो नहीं होगी, बट हाँ, उनका मार्केट में नाम बहुत खराब होगा, और 20 मिलियन डॉलर्स जो उन्होंने employees के साथ invest किये थे, वो पूरे डूब जाएंगे, step 2, worst case पता चलने के बाद आप उसे mentally accept कर लो, कैरियर ने अपने आप से कहा कि ठीक है, अब अगर ऐसा हो गया है, तो कोई बात नहीं, मैं फिर से महनत करके अपना नाम बना लूँगा, और employees को समझा दूँगा कि यह experiment cost था हमारे gas साफ करने की new technique को test करने के लिए, worst thing accept करने के बाद carrier को बहुत ही जादा सुकुन मिला, जो उन्हें बहुत time से नहीं मिला था, step 3, जब वो बुरे से बुरी चीज mentally accept हो चुकी हो, तो फिर आप उस worst को better या और अच्छा कैसे कर सकते हो, इस बारे में सोचो, again carrier ने devices बराबर काम करने लगेंगे, फिर उन्होंने ऐसा ही किया, जिसका result यह हुआ, कि 20,000 dollars loss होने के बज़ाए, उन्होंने 15,000 dollars का profit करा दिया, यह solution निकालके, carrier कहते हैं कि अगर वो यह 3 step follow नहीं करते, और बस फिकर करते रहते, तो उन्हें ऐसा results कभी नहीं मिलता, यह technique हमारे लिए भी बहुत काम किये है, क्योंकि जब आप worst outcome को accept कर लेते हो, तो आपका दिमाग एक जगा से दूसरी जगा जाके परिशान होना बंद कर देता है, और problem को solve करने पे ज़्यादा concentrate कर पाता है, पर जब तक आप accept नहीं करोगे अपनी problem को, आपका दिमाग आपको खाता र डॉक्टर्स जिन में specialist भी थे, उन्होंने हैनी को जवाब दे दिया था, ये बोलकी कि उनकी बिमारी का इलाज नहीं है और उनका बचना impossible है, आप सोची सकते हो ये सुनके उन पे क्या बीती होगी, वो बहुत परिशान रहने लगे थे, पर फिर उन्होंने decide कि जबकि मेरे पास बहुत ही कम टाइम बचा हुआ है, क्योंना मैं इस टाइम को एकदम बेफिकर होके खुशी से बिताऊ और एकदम खुल के जीऊ, उनका सपना था कि वो मरने से पहले वर्ल टोर पे जाए, सो उन्होंने वही करना सही लगा, उन्होंने शिप की टिकेट बुक की, डॉक क्या है, ये अरेंजमेंट करने के बाद वो एकदम बेफिकर होके ट्रिप पे चले गए, उन्होंने बिना सोचे समझे जो धिल क्या वो खाया और पिया, बड़े बड़े सिगार पिये, गेम्स खेले, नए दोस्ट बनाए, रात रात भर जाक के मस्ती की, गाने गाये, ऐसे तुफानों में इंजॉय किया, जो जान लेवा थे, और फिर पुरी ट्रिप खतम होने के बाद जब वो वापस आये, तो उनका 90 पाउंड वजन बढ़ गया था, वो भूली ही गहते कि उन्हें स्टमक अलसाज हैं, सप्राइजिंग लिए वो एकदम ठीक हो गए थे, और उ अब अगर वो ये पता चलने के बाद कि मैं मरने वाला हूँ, बस फिकर करते रहते, तो डॉक्टर्स की बात सच निकल जाती, पर उन्हें ने अपनी फिकर खतम करके लाइफ का मजा लिया, जिसने उनकी जान बचा ली count your blessings, मान लो कोई आदमी आके आपको 5 करोर रुपए दे और कहें मुझे अपने दोनों हाथ काटके बेज दो, तो क्या आप बेचोगे अगर वो आपको 5 करोर और दे और बोले अपनी दोनों टांगे भी काटके दे दो, बहुत सारे और पैसे दे और बोले अपनी आखे, कान, दूसरे बॉड़ी पार्ट्स भी दे दो, तो क्या आप दोगे जहां तक मुझे लगता है, होपफिली आप नहीं दोगे, और नहीं मैं दूँगा तो इससे हमें ये पता चलता है, देट हम अलरीडी कितने अमीर है हम अलरीडी उन चीजों के मालिक है, जिनकी वैल्यू हमारे लिए करोडों से भी ज़ादा है जो की है हमारी हेल्थ, हमारी बॉडी और हमारा टाइम बट सिल सोचने की बात ये है, कि हम कुछ लाखो रूपे की मटिरिलिस्टिक चीजों को ओन करने के लिए अपने इन सबसे कीमती चीजों को हच से ज़ादा प्रेशर पे डालते हैं पनिश करते हैं और उसे एकदम खराब कर देते हैं मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, आप सक्सेस्फल बनने के बारे में ना सोचो पर इतना ध्यान दो कि आप सक्सेस पाने के चक्कर में अपनी हेल्थ और बॉड़ी को ना खराब कर लो बिकॉस कितनी भी बड़ी सक्सेस क्यों ना मिल जाए, बिना हेल्थ के वो कोई काम की नहीं होगी हमें उन चीजों के बारे में सोचके सैड नहीं होना चाहिए, जो हमारे पास नहीं है बलकि वो सारी अच्छी चीज़े जो हमारे पास already है उसको सोचके अच्छा फील करना चाहिए ये एक principle है जिसने मेरी जिन्दगी तो बहुत आसान कर दिया है मैं जब भी किसी चीज़ को लेके worry करने लगता हूँ तो ये सोचता हूँ कि यही same time कहीं दूर ऐसे भी लोग हैं जिनके सामने उनकी पूरी family को जान से मार दिया जा रहा होगा ऐसे कितने सारे लोग भी हैं जो प्यासे होंगे और उनको पीने के लिए साफ पानी नहीं मिल रहा होगा ऐसे कितने लोग भी है जो भूग से इतने तडप रहे होंगे कि मिट्टी खा के अपना पेड भर रहे होंगे और मैं यहाँ इतना सेल्फिश हूँ जो अपनी छोटी मोटी प्रॉब्लम्स की फिकर करके सैट बेटा हूँ हम सब अपनी प्रॉब्लम से परेशान होके लाइफ को कोस्ते हैं पर यकीन करो कोई इंसान जिसको पता होगा देट उसकी लाइफ का आज आखरी दिन है अगर आप उससे कहोगे मेरी जिन्दगी और उसकी सारी परेशानिया तू ले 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 तो वो खुशी-खुशी आपकी सारी प्रॉब्लम्स ले लेगा और फिर भी दुनिया का सबसे खुश इंसान होगा अगर आपको anxiety, stress, depression या वरीश से दूर रहना है तो एक habit बना लो और कम से कम दिन में एक बार अपनी life की सारी अच्छी चीज़ों को गिनने की कोशिश करो और उसके लिए उपर वाले का शुकर करो जब आप ऐसा करोगे तो आपको पता चलेगा आप अपनी सोच से कितने ज़ादा अमीर हो Robert Moore ने ये बात तब सीखी जब वो 276 फीट पानी के नीचे एक सबबरीन में फसे हुए थे वोर का टाइम था उन पे जैपनीज माइन लेयर अटैक कर रही थी जो उनकी कभी भी जान ले सकती थी तब मौत को एकदम पास देखकर वो सोचने लगे कैसे वो पहले छोटी छोटी बातों पे फिकर किया करते थे जब वो पहले बैंक में काम करते थे उनकी लंबी ड्यूटी, कम सैलरी, खुद का घर ना होना, एक खुद की कार ना खरीद पाना ये सब तब उन्हें जिन्दगी की सबसे बड़ी प्रॉब्लम लगती थी पर अब जब वो मरने वाले थे, उन्हें समझ आया कि वो सब फिकर कितनी बेतुकी थी और तभी उन्हें अपने आप से प्रॉमिस किया कि अब अगर वो जिन्दा बच गए, तो वो कभी इतना वरी नहीं करेंगे किसी भी बात को लेकर कभी भी नहीं उन्हें वो चांस मिल गया और वो वहाँ से बच निकले और फिर उसके बाद उन्हें ने कभी भी अपना खुद का किया गया फिकर ना करने का वादा नहीं तोड़ा mostly हमें चीजी जितनी बड़ी लगती है, actually में उतनी बड़ी होती नहीं हम बस सोच सोच के उसे बड़ा बना देते हैं मुझे याद है मैं पहले अपने सेलफोन में अच्छे-च्छे सॉंग्स और फॉरवर्ड मेसेज़िस जमा करता था मैंने काफी सारे सॉंग्स और मेसेज़िस जमा किये थे जो मुझे बहुत पसंद थे एक दिन मेरा सेलफोन खराब हो गया और मेरा सारा डेटा उसमें से उड़ गया इस बात ने मुझे इतना परिशान कर दिया था कि मुझे एक बीमार इंसान जैसा फील होने लगा था आज जब मैं वो बात सोचता हूँ तो मुझे हसी आती है पर तब वो मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी हम ऐसी ही बहुत सी स्टुपिड बातों को लेकर फिकर करने लगते हैं जो उतनी फिकर करने के लायक ही नहीं होती सो नेक्स टाइम जब आप किसी बात को लेकर फिकर करो तो अपने आपसे पूछो क्या ये सेम बात को लेकर मैं कुछ साल बात भी फिकर करूँगा और अगर नहीं तो अभी ही फिकर करना बंद कर दो 500 साल पहले माइकल डी मॉन्टेग ने कहा मेरी जिन्दगी बहुत सी परेशानियों से भरी है ऐसी परेशानिया जो कभी रियल में होती ही नहीं एक रिसर्ट से पता चला है कि 85% बाते जिसके हम फिकर करते हैं वो एक्चुल में कभी हमारे साथ होती ही नहीं और जो 15% होती है उसमें से 79% बाते फिकर करने के लायक नहीं होती मतलब टोटल 97% बाते जिसके आप फिकर कर रहे हो वो और कुछ नहीं बस आपके दिमाग का धर है जो आपको परिशान कर रहा है सो अब मैं आपको कुछ तरीके बताता हूँ जिससे आप इस unnecessary वरीज को खतम कर सकते हो उनमें से एक है कि आप जितना हो सके अपने आपको busy रखो because इंसान कितना भी समझदार हो वो दो चीज एक साथ नहीं सोच सकता सो जब आप busy रहना start करोगे तो आपको figure करने का time ही नहीं मिलेगा और busy भी ऐसे काम में रहो जिसमें आपकी creativity और planning यूज हो एक और चीज जो आप कर सकते हो वो है think and act cheerful जैसे हम एक साथ दो काम नहीं कर सकते वैसे ही हम एक साथ दो चीज फील नहीं कर सकते मतलब आप किसी बात को लेकर एकदम जादा excited और उसी time में किसी दूसरी बात को लेकर एकदम जादा sad एक साथ नहीं हो सकते आप जब भी tense feel करो तो मुस्कुराओ और ऐसा act करो कि आप खुश हो ये करने से आपको real में अच्छा feel होने लगेगा because हम अपनी feelings को directly control नहीं कर सकते बट अपने actions को कर सकते हैं और अच्छी बात ये है कि आपकी actions और आपकी feelings एक दूसरे से connected है so जब आप ऐसा act करोगी कि आप अच्छा feel कर रहे हो तो आपको real में अच्छा feel होने लगेगा ये concepts मैंने आपको डेल कानिगी की book How to stop worrying and start leaving से बताई है जिसने literally millions of लोगों की जिंदगी आसान कर दी है stress, worries, depression को खतम कर गे like करें अगर आपको ये बात काम की लगी अपने views कमेंट करें share करें इस वीडियो को सब के साथ ताकि दूसरों की live भी थोड़ी और beautiful हो सके subscribe करें मैं और ऐसी knowledge आपके साथ share करूँगा and finally thanks for watching